कई बार आपने देखा होगे कि इंडिया में कई स area जो filmें या फिर TVserialस हैं, इसमें जो business families दिखाई जाती है, अनके सरनेम कई बार सिंगानिया होता है, और ऐसे एक सिंगानिया फैमिली है, जो इंडेया में एक बहुत बड़ा business empire चलाती है रेमंल्ड का , और रेमन का बिजनस चलाने वाली यह जो सिंगानिया फैमिली है, इनके लाइफ पर एक नजर डाले, उनके लिगल इशूस पर, फैमिली कॉन्फिक्ट्स पर, तो एक जवर्दस मुवी, या फिर टीवी सिरियल, या फिर वेफ सिरीज यहां से इसली निकल कर आ सकते हैं, इतन उन्होंने दिखाया, कि दीवाली की जो पार्टी है रेमन की, उसमें उन्हें आने नहीं दिया गया, जिसके चलते उन्होंने जो वीडियो बनाया, वो सोचल मेडिया पर काफी शेर हुआ, और इसके बात से पंधरा दिनों के अंदर, कंपनी के शेर प्राइस दस परसंद स जादा से गिर गई, तो अब सवाल या आता है कि आखिर ये पूरा मामला क्या है, और रेमन इस कंपनी का इस पूरे चीज़ से क्या लेना देना है, और फिर आखिर गौतम सिंगानिया हर बार लिगल इश्यो में कैसे फस जाते हैं, नमस्कार, मैं प्रसादप का आज किस वीडियो में स्वागत करता हूँ, रेमन ग्रूप को शुरुआत से मेंली विजेपत सिंगानिया चला रहे है, तो जैसे जैसे बिजनस एक्सपांड होने लगा, तो वैसे में सिंगानिया ग्रूप अपनी फैमिली में किसी के तलाश म और वो चीज उन्हें दिखे गौतम सिंगानिया में, जिसके चलते गौतम सिंगानिया को बिजनस में लाया गया, तो 1990s में जब गौतम सिंगानिया ने रेमन के बिजनस में इंट्री की, तब रेमन फैब्रिक्स, गार्मेंट्स, सिमेंट, स्टील, उसके बाद निउस बिजनस को बेज दिया और इस तरह से अपने जो करजे वगरा थे वो क्लियर कर दिये और बाकी पैसो से फोकस रखा अपने गार्मेंट और फैब्रिक के बिजनस पर और फिर वही से उन्होंने रेमन को और तेजी से बढ़ाना शुरू किया, तो साल 2001 तक गौतम सिंगानिय ने अपने 1200 क्रोड की बिजनेस बेच दिये थे और फिर बाद में सब करजा वगरा चुका कर 600 क्रोड के पास से जिसे रिइन्वेस्ट करके बिजनेस को बढ़ाया गया अब गौतम सिंगानिया की लीडर्शिप के अंडर जो बिजनेस की ग्रोथ हो रही थे उसे देखका सब ह इसी के चलते विजेपत सिंगाने ने यहां पर एक और चीज कि कि उनके पास अपना 37% स्टेक था वो भी उन्होंने गौतम सिंगानिया को ट्रांसफर कर दिया बाद में विजेपत सिंगाने ने इस चीज पर कहा कि यह उनकी लाइफ की सबसे बड़ी मिस्टेक थी अब ऐस उस 14 मंजले इमारत थी जिसमें 4 Duplex फ्लाइट से तो विजेपत सिंगाने के प्लान था जिसमें से एक फ्लाइट गौतम का होगा एक खुद उनका होगा एक उनके भाई के बेटों का होगा और एक उनके भाई की वाइफ का लेकिन जब यह बिल्डिंग पूरी हुई तो उस इस पर मेरा हक है और यह चीज मुझे मिलनी चाहिए जिसका कोट ने भी कहा कि उस चीज पर आपका हक है लिकिन फिर तब विजयपत सिंगाने ने सोचा कि अब मुझे वहां रहने का मन नहीं है मैं उसे बेच कर कई और फ्लैट ले देता हूँ अब देखिए वो जो प्रॉप जिसके वाद ही मामला फिर से स्टॉल रहा वहां पर कुछ भी नहीं हुआ जिसके बाद ही विजयपत सिंगाने ने स्टेटमेंट दिया था कि अपना स्टेक अपने बेटे को देना मेरी सबसे बड़ी मिस्टेक थी और किसी बेट को अपनी पूरी जाइदाद बेटों के न कि जनरली हम ये मानते हैं कि कोई भी बेटा अपनी बाप के साथ ऐसी चीज़ नहीं कर सकता जो मेरे साथ हुई है और शायद इसी चीज़ की वज़े से मेरी जो लाइफ है वो इनकंप्लेट है कही ना कही अब यहां तक कि जो स्टोरी है वो तो गौतम सिंगा ने और उनके अब रिसेंटली गौतम सिंगाने की वाइफ ने वी इसमें जम किया है गौतम सिंगा ने जो की पिछले कई सालों से मैरीड है और जिनको दो बेटिया भी है उन्होंने भी रिसेंटली डिसाइड कि वह भी डिवॉर्स लेने वाले है जिसके चलते नवाज मोधी ने उन पर इसा कहा कि पूरी पूलिस मेरे जेब में है तो यहाँ पर कोई नहीं आएगा जिसके चलते इंडिया टूडे की रिपोर्ट के अनुसार नवाज मोधी की बादचेत फिर अंबानी फैमिली से हुई नीता अंबानी और अनन्त अंबानी के साथ और फिर बाद में वहाँ पर प 25 परसंट की वेल्थ चाहते हैं अब इसमें कई सारे मतलब कॉंफिट्स निकल कर आ रहे हैं सोचल मीडिया पर कई सारे लोग यह भी कह रहे हैं कि जब गौतम सिंगानिया ने अपने पापा को घर से निकाल दिया जब वो चौल में रह रहे थे तब आप कुछ भी क्यों नह गा गया तो उन्होंने कहा कि हमारा फैमिली मैटर है तो मुझे उसपस कुछ भी स्टेट्मेंट नहीं देना है एक इन्वेस्टर पॉइंट से बात करें तो रिमन ग्रूप की हमेशा से कुछ इस तरह की कॉंट्रवर्सिस की हिस्ट्री रही है लेकिन फिर भी कई सारे इन् इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जिनका कोई ऐसा इन्वेस्टिंग का फ्रेंड सरकल नहीं है जहाँ पर वो अकेले रह जाते हैं और इसलिए हमने बनाये हैं The Finance Club by Prasad जहाँ पर हजार लोग पिछले कुछ मेने में जूड़ चुके हैं और यहाँ पर इन्वेस्टर्स आपस में पूछते हैं जिससे आपको भी कई सारी ऐसी चीज़े पता चलती है जो शायद यह आपको पता होती साथ इस फाइनास क्लब में हम जल्द ही फाइनशल क्विस्ट शिरू करने वाले हैं जहाँ पर आप काफी सारे प्राइज जीच सकते हैं इस क्लब को जॉइन करने के यहाँ पर नवाजमोदी और गौतम सिंगानी की बीच की जो चीज़े अभी चल रही है वो अभी धिरे-धिरी क्लियर होगी जैसे से मामला भी कोर्ट में जाएगा पर इस चीज का सबसे बड़ा नुकसन अगर किसी को हो रहा है तो सिंगानिया फैमिली नहीं बलकि आम शे आएग ऐगे शचाब अब जाएग फैमिली मेन लेकिन अगर हम उनकी बिजनस जरहनी की बात करें बिजनस चलाने की बात करें तो कंपनी का तो अभी बढ़ रहा है लेकिन कंपनी की जो फ्रफिटी आपलिटी हैwo हो रिशन टाइम में बहुत ज्यादा बढ़ गई है विश बहुत बड़ा लैंड पारसल था तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम रियल इस्टेट की बिजनस में जाकर काफी कुछ ग्रोथ इस ग्रूप को दे और उनका यह जो प्लान था हुए बहुत सक्सेस्पुल हुआ इनफेक्ट कंपणी का जो पिछले साल का रिविन्यू था 8,300 करोड का उसमें से 1115 करोड का जो रिविन्यू है वो रियल इस्टेट से आया है और कंपणी के जो में प्रॉफिट ग्रोथ रिसेंट टाइम में हो रही है वो यही से आ रही है रियल इस्टेट बिजनस से तो इस की हिसाब से कंपनी की आगे की ग्रोथ होगी अगर आप फाइनांस और बिजनस में इंट्रेस्ट रखते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी जरू क्लिक कीजिए मिलते अगली वीडियो में ऐसी ही इंट्रेस्टिंग बिजनस स्टोरी के अद्रेस्ट वीडियो में इंट्रेस्ट।